Hello everyone, welcome to abhimanu IAS। तो 2023 को हम कर चुके हैं टाटा बाय बाय और 2024 का हम कर चुके हैं स्वागत, हैप्पी न्यू ईयर, है ना, बोल चुके हैं एक दूसरे को और विश भी कर चुके हैं। बट क्या हमने 2023 से कुछ सीखा जो 2024 में हम लेके जा सके? <coughs> क्या कहाँ गए भाई साहब आप? क्या हमने 2023 की जो मिस्टेक्स हैं, मैं मिस्टेक्स ही बोलूंगा, उससे कुछ सीखा जो हम 2024 में कर सकें? बताइए मुझे प्लीज एक बार ध्यान से। <coughs> क्या 2023 की ऐसी कोई मिस्टेक जो 2024 में ना दोहराना चाहें? यस, वो है। वो क्या है? एक तो सबसे पहली बात भाई, हमारे साथ ना जुड़ना, ठीक है। नंबर दो, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, UPSC CSAT को हल्के में लेना, ठीक है। <coughs> और नंबर तीन पे क्या है, प्रॉपर प्लानिंग ना करना। अब कई स्टूडेंट्स ने मुझे ना एक बात बोली कि सर प्लानिंग तो है, मैंने ये बुक ले रखी है, मैंने एक्स वाई जेड बुक ली है और बस इसके सारे क्वेश्चन कर लिए मैंने, मेरा तो हो गया UPSC CSAT। गलत। मैं देखो एक बात बताऊं आपको, एक्स वाई जेड बुक होगी, है ना, ए बी सी बुक होगी आपकी, उसके बाद कोई भी, अ, थर्ड बुक ले लो, फोर्थ ले लो, हर बुक में ना कुछ नया आपको देखने को कंफर्म मिलेगा। मतलब कुछ हर एक किताब में आपको कुछ ना कुछ नया देखने को कंफर्म में मिलेगा। तो क्या, तो क्या हम सारी बुक्स करें? क्या कोई ऐसी स्ट्रेटजी है या ऐसा कोई मेथड है जिसमें इन किसी भी बुक्स को ना करके सिर्फ एक जगह जाएं और उसमें सारा का सारा डाटा कंपाइल हो, मतलब सारा की सारी चीजें हो, जैसे उसके अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी हो, आपकी प्रैक्टिस सीरीज भी हो, आपके डाउट सेशन भी हो रहे हो वहां पे, ठीक है, आपके प्रैक्टिस और नोट्स भी हो वहां पे, सब कुछ हो। क्या ऐसा कोई माध्यम है? यस, ऐसा माध्यम है क्या? abhimanu IAS। और क्या है वो? वो है आपका ये आउटस्टैंडिंग, जिसे मैंने नाम दिया है जीरो टू हीरो बैच, जिसे हमने क्या नाम दिया है? Zero to hero batch. Clear? अब देखिए जरा इसकी टाइमिंग्स क्या रहने वाली है मेरे पास, 3 बजे से लेके 4:30, ठीक है। बेसिकली ये मेरे पास 5 बजे तक ही होता है, यानी मैं क्या बोलूं, ये बेसिकली मेरे पास कब से कब तक होता है, 3 से 5 ही होता है। कि ये 30 मिनट क्यों ज्यादा? सर आपने तो यहाँ पे लिखा हुआ 3 से 4:30 है, ये 30 मिनट किस चीज के एक्स्ट्रा है बताऊंगा अभी, विचार विमर्श करेंगे इसके ऊपर भी, ठीक है। देखो नेक्स्ट मेरे पास क्या है, चार दिन आपकी क्लासेस होंगी इसमें कम से कम, ठीक है, चार दिन क्लासेस होंगी। टोटल लेक्चर कितने होंगे मेरे पास, 180 प्लस। ये मैंने दो पार्ट में इसको कन्वर्ट किया है। पार्ट ए में है नब्बे लेक्चर और पार्ट बी में क्या है आपके नब्बे plus lecture. Clear? Part A में नब्बे लेक्चर और पार्ट बी में क्या नाइनटी प्लस लेक्चर। डन। अब मेरी बात सुनो, टोटल लेक्चर आ गए। अब मेरे पास अगली बात क्या है, ये वाले जो 90 प्लस लेक्चर है, पहले इसकी बात कर लें थोड़ा सा। ये आपको प्री रिकॉर्डेड मिल रहा है, मतलब ये प्री आपके पास है, इसमें शेड्यूल्ड है, जिसके अंदर पंद्रह लेक्चर्स आपके पास किसके हैं, प्रीवियस लेक्चर्स हैं। <coughs> एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने आपके पास, फिफ्टी प्लस हैं। <coughs> अच्छा, लाइव मेंटरशिप सेशन कितने आपके पास, थर्टी प्लस है। क्लियर? तो ये तकरीबन तकरीबन आपके नब्बे से ज्यादा लेक्चर बन जाते हैं क्योंकि ये प्लस है। क्लियर? नेक्स्ट देखिए, और ये वाले जो नाइन्टी लेक्चर से किस रूप में मिलने वाले हैं आपको, एक्चुअली स्टूडेंट्स ये हमारा ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है, <coughs> ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है आपका ये। क्लियर? <coughs> जिसको आप हमारे हेड सेंटर मोहाली में आके ऑफलाइन भी लगा सकते हैं या घर बैठ के इसे ऑनलाइन भी आप लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। क्लियर? तो ये नब्बे लेक्चर्स का जो खेल है, जो गेम है, वो कैसे देखो, इस नब्बे लेक्चर्स में पचास लेक्चर आपको मिल रहे हैं क्वांट के, <coughs> पच्चीस आपको मिल रहे हैं लॉजिकल के, यानी रीजनिंग हो गया, और पंद्रह लेक्चर कैसे मिल रहे हैं आपको, डेडिकेटेड इंग्लिश के लेक्चर्स मिल रहे हैं। पंद्रह लेक्चर इंग्लिश के मिल रहे हैं, सोच के देखिए, पच्चीस लॉजिकल के और पचास, पचास से थोड़े से ज्यादा ही आपको किसके देखने को मिलेंगे, क्वांट के। या मैं ऐसा कहूँ क्वांट और रीजनिंग के मिलेंगे आपको पचहत्तर, छिहत्तर, सत्तर लेक्चर कुछ ऐसे मिलेंगे। क्लियर? और एक लेक्चर कम से कम डेढ़ घंटे का तो ही है, तीस मिनट उसमें से अगर आप प्रैक्टिस सेशन निकाल भी दो तो चलेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो है ये प्रैक्टिस सेशन है, इसकी सारी बात मैं करूंगा। सबसे पहले क्या है मेरे पास, मेरे पास वीकली शेड्यूल आता है। <clears throat> सबसे पहले वीकली शेड्यूल आएगा, वहां पे आपको एक लेक्चर दिखेगा, वहां पे हमें स्टूडेंट से एक लेक्चर देखने को मिल रहा है। <clears throat> अब इस लेक्चर की प्लानिंग कैसे है, इस लेक्चर की प्लानिंग कैसे है, सबसे पहली बात हमें क्या तीन चीजें मिलेंगी इस लेक्चर, हर एक लेक्चर के साथ मुझे तीन चीजें मिल रही हैं। सबसे पहले क्या मिल रहा है, लेक्चर की पीडीएफ, नंबर दो रिसोर्सेज, और नंबर तीन में प्रैक्टिस शीट। अब धीरे धीरे समझिए ये तीन चीजें क्या हैं, ये तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट्स क्या हैं जो कहीं नहीं मिल रहा, सिर्फ और सिर्फ abhimanu IAS के मंच पे मिलेगा, abhimanu IAS के इस जीरो टू हीरो बैच में मिलने वाला। क्या है देखो, सबसे पहली बात लेक्चर की पीडीएफ, मतलब ये पीडीएफ वो है, <coughs> सपोज कीजिए जैसा डायरेक्शन कर रहे हैं, डायरेक्शन का मैंने आपको चैप्टर कराना है, तो जो भी डायरेक्शन की थ्योरी होगी या जो भी डायरेक्शन के क्वेश्चंस मैंने कराने हैं वो पीडीएफ फॉर्मेट में, आपकी पीडीएफ फॉर्मेट में वो इस लेक्चर के साथ पोर्टल पे लगे मिलेंगे।
ताकि आप लोगों का टाइम वेस्ट ना हो, इजीली आप उसको देख सको, ठीक है। नंबर दो <laughs> रिसोर्स। रिसोर्स चार्ट क्या होता है आपके पास, बताएंगे रिसोर्सेज क्या होते हैं। रिसोर्सेज चैप्टर का वो पार्ट होता है, कोई थ्योरी हो सकती है स्टूडेंट्स उसमें, कोई इसमें आपका वन लाइनर हो सकता है, कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस हो सकते हैं, कुछ ट्रिक्स हो सकते हैं जो चैप्टर को समझने में आसानी से मेरी मदद करें, ठीक है। नंबर तीन पे क्या है, <coughs> नंबर तीन पे आता है मेरी प्रैक्टिस शीट। क्लियर। नंबर तीन पे क्या आता है मेरे पास, मेरी प्रैक्टिस शीट है। प्रैक्टिस प्रैक्टिस शीट क्या होती है, जिस तरह के क्वेश्चन हमने कक्षा में या क्लास में आज किए, जिस तरह के प्रश्न आज हमने क्लास में डिस्कस किए या हमने किए, उसी तरह के कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस विद सोल्यूशन या विदाउट सोल्यूशन, वैसे तो ऑलमोस्ट विद सोल्यूशन ही होते हैं, ठीक है, वो आपको या विद की या विद आंसर कीज आपको देखने को मिलेंगे पोर्टल पे। और जिसका डिस्कशन बेसिकली होता क्या है, हर जगह पे महीने में एक दो डाउट सेशन होते हैं, बट यहाँ पे हर क्लास के साथ डाउट सेशन है, because साढ़े चार तक हमारी क्लास रहेगी और उसके बाद तीस मिनट का डाउट सेशन मिलने वाला है। कोई भी क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ इसी का पूछेंगे, अगर पिछला कोई डाउट है वो भी पूछ सकते हैं, कहीं अदर भी डाउट आप पूछ सकते हैं, क्लियर। और इसके अंदर आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कवर हो जाएंगे, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहीं पे कवर हो जाएंगे, आपको एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है। फिर जब आप प्रीवियस ईयर सेशंस लगाएंगे, आप क्वेश्चंस देखेंगे, पेपर करेंगे, तो आप आसानी से कर पाएंगे और कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा बन जाएगा एग्जाम के लिए, ठीक है स्टूडेंट्स। उसके बाद सबसे लास्ट मेरे पास क्या आता है, मेरे पास क्लियर होगी बात, ये आपको लेक्चर क्या मिल गया सारा का सारा प्लान, ठीक है। प्रैक्टिस शीट का पता चल गया, हमने रिसोर्सेज को जान लिया और हमने लेक्चर पीडीएफ को जान लिया। अब लास्ट में आता है मेरे पास वीकली टेस्ट, जो होता है हर संडे को वन पीएम पे, <clears throat> ठीक है जी। ये ऑनलाइन और ऑफलाइन बहुत होता है, ठीक है। एक बजे आपको टेस्ट मिल जाएगा और आप यहाँ पे ऑनलाइन भी दे सकते हैं या इसे ऑफलाइन भी दे सकते हैं हमारे हेड सेंटर में आके, depending upon the condition, clear. तो ये, और आपको, आपको इस ऑनलाइन बैच का फायदा क्या है, actually online plus offline batch आपको पता चल ही गया होगा। क्या फायदा है कि अगर आपकी कोई क्लास छूट गई या बाई चांस नहीं लगा पाए, नेटवर्क की इशू है, लाइट नहीं है, वाईफाई नहीं चल रहा है या ढंग से आपके नेट कनेक्शंस नहीं चल रहे हैं, कोई दिक्कत आ गई, तो रिकॉर्डेड मिलेगा, इसको बाद में भी देख सकते हैं, जितनी मर्जी बार देखो जब तक वैलिडिटी है, क्लियर। तो आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्लियर। नेक्स्ट है मेरे पास, नेक्स्ट है बेटा, इसके साथ आपको मिलेगा एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, प्लीज उसे भी अवेल कीजिए, बहुत काम आएगा आपके। डन। तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, because बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, क्लियर। चलिए नेक्स्ट है मेरे पास डायरेक्शंस, आई थिंक डायरेक्शंस ही, यस। आज हम डायरेक्शंस के छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स को समझेंगे और अच्छे से इसके क्वेश्चन बनाने की कोशिश करेंगे, क्लियर। और आज हम लाए हैं बहुत अच्छे से क्वेश्चन। देखो सबसे पहले बात समझो जरा डायरेक्शन में होता क्या है। देखो ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये वेस्ट है, ये ईस्ट है, क्लियर। ऐसा कुछ होता है। अच्छा ये कौन सा हुआ, साउथ वेस्ट, ये कौन सा हुआ मेरे पास, साउथ ईस्ट है, ईस्ट साउथ जो बोल लो आपने बोला है। ये क्या हुआ, नॉर्थ ईस्ट, और ये क्या हुआ मेरे पास, नॉर्थ वेस्ट। टोटल 360 डिग्री होता है, <clears throat> देखिए आपको पता है। तो हर एक डायरेक्शन के बीच में 45 डिग्री का कोण होता है, ये 90 डिग्री इसको दो में बांट दो, क्लियर। ऐसा होता है, हल्का फुल्का मूवमेंट चलती है, वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली हम देखेंगे। चलिए क्वेश्चन क्या दिया, साउथ ईस्ट बिकम नॉर्थ। अब देखो साउथ ईस्ट <coughs> समझिए जरा, वो कह रहा है south east become, south east कौन सी है मेरे पास, साउथ ईस्ट बिकम नॉर्थ, मतलब इसको मैंने एंटी क्लॉकवाइज चलाया कितना, ये 45 और ये कितना 90, यानी 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज चला। क्लॉकवाइज कैसे होगा, क्लॉकवाइज ऐसे होता है, एंटी क्लॉकवाइज कैसे होता है, ठीक है, यानी इसका उल्टा, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। And north east becomes west, north east कौन सी है भाई, north east, north east become west. देखो ये भी कितना हो गया, ये भी 135 डिग्री क्या हो गया मेरे पास, एंटी क्लॉकवाइज ही बोलोगे इसको आप, उल्टी डायरेक्शन में, घड़ी ऐसे चलती है तो ऐसे चल रहा है, clear. What will west become, देखो वेस्ट कहाँ है, वेस्ट आ गई है, तो वेस्ट को चला दो, कितना आंसर आया आपके पास, साउथ ईस्ट। मतलब अगर वो ये कह देता कि 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज चला दिया या ऐसे बोल दिया, बोथ आर सेम थिंग, तो आंसर कितना आ गया मेरा आपके पास, क्या गया, south east, option number C is the right one, clear. तो इजी क्वेश्चन था, बट थोड़ा सा सोचना पड़ता है हमें इस क्वेश्चन में ऐसे करके, क्लियर। जल्दी से नोट कीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं, जल्दी से नोट कीजिए students, let us move down to the next question. तो south it is, south east is the right answer, clear. <coughs> चलिए जी क्वेश्चन नेक्स्ट दिया, Rasik walks 20 metre towards north, then he turn right. <coughs> देखो एक बात ध्यान रखना, आप जब डायरेक्शन में देख रहे हो ना, जैसे, जैसे सपोज करो आप नॉर्थ की तरफ देख रहे हो, ये आपका राइट, ये आपका लेफ्ट। अगर बाई चांस आपको ये बोला है कि वो साउथ की तरफ गया है, तो ये आपका राइट हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा आपका लेफ्ट हो जाएगा। इस चीज की ध्यान रखना चाहिए, जैसे जिस डायरेक्शन में आप जाओगे उसके अकॉर्डिंगली राइट, राइट लेफ्ट का थोड़ा सा हमें <coughs> ख्याल रखना है students, clear. Then he turn right and walk 30 metre, मतलब पहले वो नॉर्थ में गया 20 मीटर, फिर 30 मीटर उसने राइट लिया। Then he walk right and walk 35 metre, then he turn left and walk 15 metre, finally he turn left and walk 15 metre, in which direction and how many metre is he from the starting position. काफी अच्छा क्वेश्चन है, करिए जरा प्लीज ट्राई करेंगे इसे। देखो Rasik walks 20 metre towards north, मतलब सबसे पहले ये मेरा स्टार्टिंग पॉइंट है, ओ ले लिया मैंने, ओ मेरा क्या है स्टार्टिंग पॉइंट, <coughs> मतलब मुझे ओ से देखना है वो कौन से डायरेक्शन में है और कितने मीटर या किलोमीटर की दूरी में। सबसे पहले भाई 20 मीटर नॉर्थ गए हम, थोड़ा खुला खुला डायग्राम बनाएँगे ताकि मुझे दिक्कत ना हो। देन ही टर्न राइट, देखो नॉर्थ में बताया था राइट यहां जाएगा, कितने मीटर है 30 मीटर, अब ये डायरेक्शन आ गई, turn right and walk 35, इसका मतलब टर्न राइट यानी नीचे को, ये 20 आ गया यहाँ तक और यहाँ तक है 15, तो ये कितना आ गया मेरे पास 35 मीटर, मतलब इस पोजीशन पे हम बेसिकली पहुँच चुके हैं। Then he turn right and walk 35 metre, then he turn left. अब देखो लेफ्ट कहाँ जाएगा, क्या लेफ्ट इधर आएगा? सोच के देखिए, मैंने कुछ बताया था आपको, मैंने कुछ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की थी आपको कि अगर आप साउथ की तरफ देख रहे हो तो लेफ्ट राइट आपका बदल जाता है as compare to north. Clear? कहाँ तक पहुँच गए? इन विच डायरेक्शन, अच्छा finally he turn left and walk 15 metre, इसका मतलब वो कहाँ गया, वो 15 गया यानी ऊपर की तरफ गया। वो देखो यहाँ से यहाँ कितना था मेरे पास, ये 20 था, मतलब मैं यहाँ से यहाँ की बात करूँ ये 20 था और ये कितना हो गया मेरे पास 15। तो इसका मतलब ये बिल्कुल जो अपना स्टार्टिंग पॉइंट था ना उसके पैरेलल आ चुका कहीं पे किसी डायरेक्शन में। अब कौन से डायरेक्शन में ये देखना, देखो ये कौन सी है मेरे पास, अगर मैं बेसिकली बात करूँ नॉर्थ साउथ वेस्ट ईस्ट, अगर ये स्टार्टिंग पॉइंट है ये कौन सा हो गया, डेफिनेटली ईस्ट होगी, कितने, ये हो गया 30 और ये कितना हो गया 15, बेसिकली सॉरी यहाँ पे आइए तो कितना हो गया ऑप्शन नंबर 45 मीटर ईस्ट, ठीक है 30 और 15 45, तो ऑप्शन नंबर डी मेरे पास बिल्कुल <coughs> सही आंसर है इस क्वेश्चन का। क्लियर? तो that was very simple question, बहुत सिंपल क्वेश्चन था जो हमने बहुत इजीली किया है। डन। मैं ज्यादा देखो डायरेक्शन में ये नहीं बोलूँगा कि शॉर्ट ट्रिक्स की तरफ जाएँ, मैं अभी भी बोलूँगा डायरेक्शंस के केस में ज्यादा शॉर्ट ट्रिक्स की मतलब म, म, तरफ मत जाएँ, बड़े सारे शॉर्टकट्स होते हैं। बेसिक तरीके से चलोगे ना इसका क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा आपका। अगर आप बेसिक तरीके से चलेंगे ना इसका क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा आपका, ध्यान रखिएगा थोड़ा सा इस बात का। क्लियर? चलिए let us move down to the question number 3 of the class. <coughs> चलिए, Rahul put his timepiece on the table in such a way that <coughs> at 6 PM hour, hour hand to north in which direction to the minute hand will point at 9:15 PM. मतलब उसने अपनी घड़ी को रखा है किस हिसाब से, अब देखो किस हिसाब से रखा है, प्लीज करिए इस क्वेश्चन को जरा। Let us do this question. Rahul put his timepiece on a table in such a way that, देखो इनिशियली उसने क्या किया, देखो ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, <coughs> ये वेस्ट हो गया, ईस्ट हो गया। क्लियर? मतलब उसने क्या किया है, Rahul, uh, put his timepiece on a table in such a way that 6 PM hour hand, मतलब आवर हैंड छोटे वाली दो आपके पास, देखो सेकंड वाली को छोड़ दो, एक मिनट हैंड होती है, एक आवर हैंड होती है। आवर हैंड वाली छोटी होती है, मिनट हैंड वाली बड़ी होती है, यानी आवर हैंड वाली यही होगी मेरी। अगर 6 बजे तो कुछ ऐसे रखा है उसने, इसका मतलब जो ये कौन सी होगी, आवर हैंड हो गया, और ये क्या हो गया मेरे पास, मिनट हैंड।
ठीक है, इसका मतलब आवर हैंड कहाँ है मेरी? नॉर्थ में, और मिनट हैंड कहाँ पे है? मिनट हैंड है हमारी साउथ में। ठीक है, क्योंकि छह बजे का टाइम है। अब वो क्या कह रहा है, इन विच डायरेक्शन, मतलब देखो अगर बेसिकली ये है तो ये छह होगा, ये क्या होगा, ये बारह होगा। अगर छह बजे मुझे बजाने हैं तो ये छह होगा, ये बारह होगा, ऐसा ही होता है। बिकॉज अगर आप नेचुरल आपकी घड़ी लो, ये क्या होगा, ये क्या होगा आपके पास, अ, तीन छह नौ बारह, छह कैसे बजेंगे, छह कैसे बजेंगे, ये आवर हैंड हो गया और ये मिनट हैंड हो गया, ये उल्टा दिया हुआ है, समझ आ गई बात। अब ये क्या दिया मुझे, उल्टा दिया हुआ है, तो इसका मतलब अगर ये बारह है ये छह है तो यहाँ पे तीन बजे होंगे और यहाँ कितने होंगे, नौ बजे होंगे, तीन छह नौ बारह, ऐसा ही कुछ होगा। मतलब अब घड़ी कैसे जाएगी, अब घड़ी ऐसे जाएगी आपकी, घड़ी ऐसे जाने वाली है आपकी। अब वो क्या कह रहा है, uh, in which direction the minute hand will point at nine fifteen. इसका मतलब अब जो मेरी न्यू डायरेक्शन है वो क्या होगी, देखो ध्यान से देखो, ये नॉर्थ है और छह बजे का टाइम है ये, ठीक है, ये साउथ है और इंडिकेट कर रहा है बारह बजे आपका, यार बारह पीएम जो भी है, ये ईस्ट है, ये ईस्ट है और ये नौ को इंडिकेट कर रहा है, ठीक है, ये वेस्ट है और ये तीन को इंडिकेट कर रहा है। वो क्या कह रहा है, नौ पंद्रह बजाओ, देखो नौ पंद्रह कैसे होगा, नौ बज के पंद्रह मिनट, यानी ये कैसे होगा, ये आपकी आवर हैंड होगी, पंद्रह पंद्रह मिनट का होगा ये, तीन का मतलब पंद्रह, तो ये क्या होगा, ये आपकी मिनट हैंड होगी, तो मिनट हैंड कहाँ जाएगी आपकी, वेस्ट की तरफ। Option number D is the right answer. Clear, जल्दी से नोट कीजिए इसको, अच्छा क्वेश्चन था काफी है, क्योंकि जब तीन वाले पे सुई आती है तो पंद्रह होता है, छह वाले पे तीस, आपकी नौ वाले पे पैंतालीस और बारह वाले पे साठ, पूरा एक घंटा। क्लियर, तो काफी इजी सा क्वेश्चन था, बट थोड़ा सा सोचना पड़ा मुझे कि कैस, किस डायरेक्शन में मुझे पहले डायरेक्शन मुझे सेव करनी पड़ेगी। क्लियर, अब man is facing north west, अच्छा क्वेश्चन है भाई डिग्री वाला। He turns 90 degree in clockwise direction, then 180 degree anti clockwise direction and then another 90 degree in same direction. Which direction he is facing now? ये क्वेश्चन ना बिना पेन चलाए भी हो सकता है, बट पहले मैं एक्सप्लेन करूंगा अच्छे से आपको, फिर हम इसको अच्छे से बनाएंगे क्वेश्चन। प्लीज नोट कीजिए इसको और करना शुरू कीजिए। <coughs> देखो north south west and east, clear. अच्छा, अब man facing north west, north west मतलब इस डायरेक्शन में फेस है उसका, ठीक है, चलो भाई देखो जरा सबसे पहले उसने क्या किया। <coughs> मैंने आपको कुछ बताया था कि जो मेरी सारी की सारी डायरेक्शंस हैं उनके बीच में कितने डिग्री का है, 45 डिग्री का है। ये 45, ये 45, 45, 45, 45, 45, 45 एंड 45, ये ऐसा होगा। ध्यान से देखिए, है ना क्लियर। अच्छा नेक्स्ट क्या बोल रहा है वो, सबसे पहले उसने 90 डिग्री क्लॉकवाइज, देखो 90 डिग्री क्लॉकवाइज मतलब सबसे पहले कहां गया वो, घड़ी की डायरेक्शन में, यानी 90 डिग्री ऐसे क्या होगा, 45, 45, 90, मतलब ये पोजीशन नंबर मैं कहूंगा 1 होगी, क्लियर, मतलब यहां पे पोजीशन नंबर 1, ठीक है, clockwise and 180 degree anti clockwise. इसके बाद उन महाशय ने क्या किया, उसने कहा नहीं मैं तो 180 डिग्री क्लॉकवाइज जाऊंगा। 180 डिग्री क्लॉकवाइज कौन सा हुआ, ये कौन सा, नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट का जस्ट ऑपोजिट साउथ वेस्ट, यानी अब वो कहां पहुंच गया, यहां पहुंच गया, ये पोजीशन नंबर 2, यानी यहां पे कितने position number 2, and anti clockwise direction and then another 90 degree in the same direction, मतलब 90 डिग्री सेम, 45 45 90, इसका मतलब ये फाइनल पोजीशन होगी कौन सी, south east. South east is the right answer option number C. But sir आपने तो कहा कि बिना पेन चलाए भी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, पहले इसे नोट कर लो <coughs> फिर बता दो बिना पेन चलाए कैसे इस क्वेश्चन को हम करेंगे। देखो <coughs> मैंने बोला जो मेरी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है ना उसको लेता हूं मैं पॉजिटिव <coughs> और एंटी क्लॉकवाइज को लेता हूं मैं 90, ठीक है, सॉरी माइनस। उसने क्या बोला, ही टर्न 90 डिग्री डायरेक्शन क्लॉकवाइज, यानी 90 डिग्री क्लॉकवाइज किया, उसके बाद 180 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज यानी माइनस 180 डिग्री, फिर माइनस 90 डिग्री कहां पे एंटी क्लॉकवाइज, यानी 90 से 90 कटा, यानी जो मेरी इनिशियल पोजीशन थी ना उससे माइनस 180 डिग्री पीछे चलो, यानी ये पोजीशन पे आया था मैं कब, जो मेरी इनिशियल पोजीशन थी ना उसका 180 डिग्री आया, तो उसका 180 डिग्री क्या होगा, साउथ ईस्ट, यही तो आपका आंसर था। <coughs> तो कभी ऐसा मल्टीपल आपका डिग्री वाला क्वेश्चन है ना तो आपने चुपचाप कुछ नहीं करना, क्लॉकवाइज वाले को प्लस ले लो, एंटी क्लॉकवाइज वाले को माइनस ले लो, आपका अपने आप आंसर आ जाएगा, क्लियर। क्योंकि क्लॉकवाइज डायरेक्शन बेसिकली हमें ज्यादा अच्छी लगती है तो इसलिए पॉजिटिव और एंटी वाली को मैंने नेगेटिव ले लिया, ठीक है, आगे आप ताकि आपको याद भी रहे। जल्दी से नोट कीजिए, let us move down to the next question of direction. <coughs> चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे पास, A cross B means A is to the south of B. ये इंपॉर्टेंट है भाई, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन जैसा है। <coughs> If A cross B means A is to the south of B, A plus B means A is to the north of B. अच्छा वो कह रहा है कि अगर बीच में मल्टीप्लाई का निशान है इसका मतलब क्या है <coughs> कि जो पहले वाला है वो दूसरे वाले के साउथ में है, ठीक है। <coughs> अच्छा ए प्लस प्लस बी इसका मतलब अगर प्लस का निशान है, A is to the north of B, इसका मतलब <coughs> ये इसके नॉर्थ में ऐसे करके ऐसे बोल लो, ठीक है, A is to south of B, यानी बी ऐसे है तो ए ऐसे है, मैंने चलो साउथ के लिखता भी गया। <coughs> A percentage B means A is to the east of B, यानी बी है ये ऐसे करके कुछ है, <coughs> ठीक है। परसेंटेज का मतलब ये हुआ A is to the east of B, A is to the east of B, A minus B means A is to the west of B. A minus, ये किसका मतलब हो गया, परसेंटेज का, ये बी है, अगर माइनस की बात करोगे वेस्ट ऑफ बी, ये किसका मतलब हो गया भाई मेरे पास, माइनस का। बट मेरे को दिया क्या है, <coughs> P percentage Q plus R minus S, मुझे इसका मतलब बताना है। <coughs> पहले तो हमें इसे प्लॉट करना है, फिर मुझे बताना है S is in which direction with respect to Q, मतलब क्यू की इनिशियल पोजीशन को देखते हुए एस किस डायरेक्शन, मुझे बेसिकली ये बताना है। चलिए करते हैं। देखो पी परसेंटेज क्यू, परसेंटेज का मतलब कितना हुआ मेरे पास, पी परसेंटेज क्या हुआ, then, uh, A is to the east of B, इसका मतलब क्यू अगर यहां पे है, इसका ईस्ट कौन सा हुआ, पी, इसका मतलब यही हुआ स्टूडेंट्स, क्या ये मतलब हुआ इसका? ये तो बोला क्वेश्चन में कि दूसरे वाला पहले के ईस्ट में है, सॉरी पहले वाला दूसरे के ईस्ट में है, तो डेफिनेटली मेरे पास ये कंडीशन ये फुलफिल हो रही है। क्लियर। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, क्यू प्लस आर, देखो प्लस का मतलब क्या था, प्लस था मेरे पास ये, प्लस का मतलब क्या है, A plus B means A is to the north of B, मतलब ए जो है वो बी के नॉर्थ में है। तो क्या इसका मतलब ये है कि ये इसके नॉर्थ में होना चाहिए? हाँ जी बताइए, यानी क्यू आर के नॉर्थ में, इसका मतलब यही हुआ क्यू आर के नॉर्थ में, पहले वाला दूसरे वाले के नॉर्थ में, पहले वाले की पोजीशन बताई with respect to second. Clear. अच्छा जी, माइन, अ, हो गया मेरे पास, ये भी हो गया मेरे पास, ये भी हो गया। लास्ट माइनस का मतलब क्या है, माइनस का मतलब है मेरे पास, अ, कहां गया जी माइनस मेरे पास, माइनस, हाँ, A minus B means A is to the west of B, मतलब R is in the west of S, मतलब अगर एस की पोजीशन ही है, आर कहां इसके वेस्ट में, तो वेस्ट यही हुआ इसका। क्लियर। अब क्या हुआ, अगर क्यू यहां पे है तो एस कहां पे है, ये कौन सी पोजीशन हुई मेरे पास, ये क्या होगी आपकी साउथ, ये क्या होगी ईस्ट, तो क्या साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट आंसर है मेरे पास, option number B is the right answer. Clear. तो option number B south east is the right answer. Clear. That was very easy question, बनाना पड़ा इस क्वेश्चन को हमें, क्योंकि डायरेक्शन गलत हो सकती है अगर आप थोड़ा सा भी इसको ऊपर नीचे कर दो क्वेश्चन को। क्लियर। चलिए, two cars starting from the opposite places of a main road 150 kilometre apart, मतलब दो कार्स हैं वो 150 किलोमीटर अपार्ट है, First car runs for 25 kilometre and take a right turn. देखो पहली 25 किलोमीटर चली, मैं ये बोलता हूं ये मेरी ए डायरेक्ट ये और ये मेरी बी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा थोड़ा सा। <coughs> ये 25 किलोमीटर चली, फिर इसने नीचे की तरफ राइट टर्न ले लिया एंड देन टर्न 15 किलोमीटर, <coughs> और यहां पे कितना चली आई, 15 किलोमीटर चली है, ठीक है। It then turns left and then run for 25 kilometre. Left का मतलब क्या हुआ, क्योंकि अब ये साउथ फेसिंग है तो साउथ फेसिंग में जो नॉर्थ में राइट होगा लेफ्ट हो जाएगा, and the 25 kilometre. It then takes left and run for another 25। इसका मतलब जब लेफ्ट लेगी 25 किलोमीटर तो बेसिकली ये जो मेन रोड है ना, गलत रास्ता पकड़ लिया था, अब मेन रोड पे ये गाड़ी वापस आ चुकी है, ठीक है। It then turns left and then 25 kilometre and then takes direction back to reach the main road. <coughs> In the meantime, due to minor breakdown, the other car has run only 35 kilometer. इसका मतलब ये भाई साहब सिर्फ और सिर्फ 35 किलोमीटर चले हैं। What would be the distance between two cars at this point? इसका मतलब मुझे ये बताना है ये पॉइंट ये कितना है। देखो वो जितना मर्जी चलाओ, मुझे इसका कुछ नहीं लेना देना, मुझे ये लेना देना वो यहां से यहां चला 25, यहां से चला 25 है, टोटल मेन रोड पे कितना चला वो 50 किलोमीटर, और यहां से कितना चला 35। तो इसका मतलब टोटल डिस्टेंस जो इन्होंने कवर किया है 85 हो गया, तो करना कितना था 150, 150 में से 85 कर लिया तो कितना बचा है 65 kilometre. Option number A is the right answer. Clear? तो that was very easy question, बहुत इजी क्वेश्चन था जो हमने आसानी से कर लिया। क्लियर? जल्दी से नोट कीजिए। क्लियर? तो ये डायरेक्शन के बहुत अच्छे 5 से 6 क्वेश्चन है, तो प्लीज इस, अ, वीडियो को, सेशन को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए। क्लियर? काफी अच्छा इजी है डायरेक्शन, मुश्किल नहीं है ज्यादा, ठीक है। आपको बड़े लॉजिकल से आसान से क्वेश्चन आते हैं, इसके मुश्किल क्वेश्चन नहीं आते में ज्यादा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट है मेरे पास, मैं आपको बता दूं हमारा नया बैच स्टार्ट हो चुका है, जिसके अंदर क्या है वन एटी प्लस लेक्चर्स हैं, 90 आपको मिल रहे हैं लाइव लेक्चर्स और 90 प्लस आपको मिल रहे हैं क्या रिकॉर्डेड लेक्चर्स। क्लियर? वो प्रीवियस ईयर लेक्चर्स भी हैं उसमें, एमसीक्यू सेशन भी, तो बहुत इंटरेस्टिंग सा आपके पास एक कोर्स है आपके पास। क्लियर? कोई बुक फॉलो नहीं करनी, सभी आपको सभी चीजें यहाँ मिलेगी, सारी थ्योरी यहाँ मिलेगी, रिसोर्सेज मिलेंगे, each and everything has to be there. Clear? और वो यहाँ पे है, होनी चाहिए तो है भी है। क्लियर? चलिए अब मैं बात करूंगा टारगेट बेस्ड स्टडी, जो हर बार मैं कह रहा हूँ कि अब वो टाइम आ चुका है कि आप थोड़ा सा टारगेट करना स्टार्ट कीजिए चीजों को, जैसे कि कौन कौन से टॉपिक से क्या क्या चीजें आती है। जैसे डायरेक्शन है, डायरेक्शन से एक क्वेश्चन आपका कंफर्म आना ही आना है, तो क्या मैं पहले उन चीजों को कवर करूं माइक्रो कोर्स के थ्रू जो मेरी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर? जैसे नंबर सिस्टम हो गया आपका, नंबर सीरीज के एक से दो क्वेश्चन आ रहे हैं आपको हर बार। क्लियर? डायरेक्शन साइंस के क्वेश्चन आ रहे हैं आपको, ठीक है, और आपको किसके क्वेश्चन आ रहे हैं अब अभी दो थोड़ी देर में डिस्कशन करते हैं जब रीजनिंग पे पहुंचेंगे। क्लियर? तो आपके पास डिस्क्रिप्शन में फुल कोर्स का लिंक दिया स्टूडेंट्स, माइक्रो कोर्स का आपके व्हाट्सएप हो गए, 3 लिंक आपके हर वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर? <coughs> चलिए <coughs> चलिए सबसे पहले क्या करना है, इसका डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, बट आप यहाँ से भी अगर पोर्टल से जाना चाहें तो abhipedia dot abhimanu dot com से आप जा सकते हैं। सबसे पहले चूज एग्जाम करेंगे स्टूडेंट्स, तो हम जाएंगे civil service exam CSAT, clear. All subscriptions, video courses, test courses हैं, यहाँ पे आते हैं मेरे Micro Courses एंड माइक्रो कोर्स। सबसे पहले 10 डिजिट का मोबाइल नंबर डालिए। सबसे पहले 10 डिजिट का मोबाइल नंबर डालना है हमने। यहाँ पे करना है कॉल मी या अपने व्हाट्सएप करना है, क्लियर। मतलब या तो आप क्या करें, आप कॉल मी कर सकते हैं कि आप कॉल कीजिए, व्हाट्सएप के थ्रू भी आप हमसे जुड़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मैथ एंड मेंटल एबिलिटी, यानी मैं अगर इसकी बात करूं बेसिकली एक बार बता देता हूं सारा को, फिर हम लॉजिकल पे चलेंगे। जैसे पूरा बंडल 3562 का है, जैसे नंबर सिस्टम सबसे ज्यादा आ रहा है, आपको पता है सबसे ज्यादा नंबर सिस्टम आ रहा है, 1/4 आपका लेके चल रहा है, 15 से 20 क्वेश्चन आ रहे हैं। वैसे मैं 16 से 20 क्वेश्चन ही बोलूंगा, 16-17 से, क्लियर। जैसे आपका 21 या 25 के अराउंड पहुंच चुका है, क्लियर। इसी तरीके से 10 लेक्चर से 324 क्वेश्चन है, 9 वेब नोट्स और 423 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मुझे यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं स्टूडेंट्स, क्लियर। तो 10 क्वेश्चन आपके पास 324 रुपए में, मतलब सॉरी 10 लेक्चर्स हैं, माफ कीजिएगा, 9 वेब नोट्स हैं। इस वेब नोट्स का क्या काम है, जो काम हमारे रिसोर्सेज का था ना, वही काम हमारे वेब नोट्स का है। कहने का मतलब क्या है कि जैसे बेसिकली मैं बात करूं, वहां पे थ्योरेटिकल पार्ट दिया होगा, कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे, वही काम यहाँ पे वेब नोट्स का है। वेब नोट्स में सिलेबस दिया होगा, इस चैप्टर में कौन कौन सा टॉपिक्स है, उनको एक एक टॉपिक को डिफाइन किया होगा, सारी चीजें बताऊंगा, सारे शॉर्टकट सब इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा, क्लियर। इसी तरीके से सिंप्लीफिकेशन, परसेंटेज, परमुटेशन, कॉम्बिनेशन, और हर एक लेक्चर के साथ ना आपको 6 मिनट का ट्रायल मिल रहा है, क्लियर। सपोज कीजिए आपने, अ, नंबर सीरीज खरीदा 137 रुपए का, क्लियर। 137 में प्रीवियस ईयर भी एक तरह से आपको नंबर सीरीज का टेस्ट भी मिल रहा है। इन 137 क्वेश्चन को आप टेस्ट के तौर पर भी दे सकते हो, 20-25 क्वेश्चन को कंपाइल कीजिए और टेस्ट दीजिए। जब आप जुड़ेंगे पोर्टल पे आपको अपने आप ही पता चलना शुरू हो जाएगा सारा, क्लियर। तो इससे क्वांट सारा इसी तरीके से दिया गया आपको, ठीक है। टॉपिक्स, सब टॉपिक्स सब कर सकते हैं। जैसे लॉजिकल की बात करें, <coughs> जैसे मैं अगर लॉजिकल की बात करूं स्टूडेंट्स, तो मेरे पास जैसे, अ, 2651 का पूरा है, आप पजल करें, रैंकिंग ऑर्डर कर सकते हैं, आप डायरेक्शन, जैसे डायरेक्शन है देखो 6.21, यानी 1 से 2 क्वेश्चन मिनिमम आ रहा है आपके पास, समझिए इस बात को। सिर्फ और सिर्फ 121 रुपए का 5 लेक्चर्स हैं इसमें, 2 वेब नोट्स और 161 क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। कुछ मत करो, ट्रायल लेके देखिए, ट्रायल पसंद आए तो लीजिए, अदरवाइज कोई बात नहीं, कहीं और से आप देख सकते हैं जहां आपको अच्छा लगे, जहां ज्यादा अच्छा कंटेंट आपको लगे वहां से ले सकते हैं। बट मैं भरोसा है मुझे, मेरा विश्वास है, अगर आप एक बार डेमो देख लेंगे ना, आप कहीं नहीं जाएंगे, I know that, क्योंकि यहाँ पे बहुत अच्छा आपको डेटा तैयार करके दिया हुआ है, क्लियर। इसी तरीके से हर एक चैप्टर के साथ 6 मिनट का ट्रायल है, आपके वेब नोट्स हैं, जहां जहां पे लेक्चर्स हैं वहां पे आपको, अ, क्या नाम है ट्रायल दिया गया, 2 लेक्चर्स हैं, two, two thirty one multiple choice question है यहाँ पे, क्लियर। नेक्स्ट क्या है मेरे पास, नेक्स्ट इसी तरीके से देखो इंग्लिश का भी दिया गया मेरे पास। अगर मैं आपको दिखाऊं एक बात, ठीक है, जैसे चार सौ बारह रुपये रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और वर्ड बिल्डिंग आपके पास, तो दोनों चीज़ें आप ले सकते हैं। देखो ये वो स्टूडेंट्स हैं जिनकी अभी दो हज़ार बाईस की सिलेक्शन हुई थी, ठीक है। जैसे मिस्टर वर्णम ने इक्यावन रैंक, सॉरी अर्नव का छप्पन रैंक था, स्पर्श का इक्यावन था, जतिन ने इक्यानवे, दिव्या ने एक सौ पाँच। इन बच्चों की ना एक बात मुझे सिर्फ पसंद आती थी, एक बात जो सब में कॉमन थी, पता क्या है? जानना चाहोगे? यस, तो कमेंट में लिखेगा सर और बातें बताओ, ये कैसे टॉपर्स बने, कैसे रैंक लिए, फिर बताऊंगा सारी चीज़ें। अगर कमेंट करोगे जब भी पता चलेगा, अदरवाइज नहीं बताऊंगा। चलो देखता हूँ कितने बच्चे चाहते हैं। एक्चुअली इन सब में ना जिज्ञासा थी कि मुझे csat भी इतने अच्छे नंबर से क्वालिफाई करना है जितना मैं जीएस कर रहा हूँ, क्योंकि इनको पता था बिना csat के आप आगे नहीं बढ़ सकते। तो अगर इनको ये बात पता थी तो इन्होंने ज़्यादा फोकस किया, तो आपको फोकस करने की जरूरत है। क्लियर? इन्होंने एक टाइम बीइंग पे अपना सिलेबस कंप्लीट कर लिया था कि रिवीजन भी हम अच्छे से कर सकें। क्लियर? और मैं नहीं कह रहा हम क्यों पच्चीस साल से नंबर वन बने, सिंस नाइनटीन नाइनटी नाइन से क्यों हम नंबर वन है, ये बच्चों की लाइनें बता रही है। क्यों? क्योंकि वन टू वन मेंटरशिप है, यहाँ पे डेडिकेशन है। अगर लगता है कोई बच्चा थोड़ा वीक चल रहा है, क्यों चल रहा है, किस पार्ट में दिक्कत आ रही है, तो एक एक चीज़ें हम उसको डिफाइन करते हैं। क्लियर? तो please like share and subscribe the channel as well as, और, अ, आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फुल कोर्स का लिंक है, माइक्रो कोर्स का लिंक है और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.